अगर आज के समय में इस पृथ्वी पर सबसे तेज व ताकतवर जीव को देखा जाए तो उनमें से सबसे बड़ा नाम हम इंसानों का ही आता है। आज के समय में पृथ्वी पर ऐसी कोई स्पेसीज नहीं है जो थोड़े समय के लिए ही हम इंसानों के दिमाग और हमारी टेक्नोलॉजी के सामने टिक सके, क्योंकि हमारी पूरी पृथ्वी पर हम इंसानों के पास ही सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट और तेज़ दिमाग है जो पृथ्वी पर मौजूद किसी और प्राणी में नहीं है। इन्हीं के कारण इंसान अपने आसपास के वातावरण और चीज़ों को समझकर एक्शन ले सकता है। आज के समय में हम इंसान का दिमाग हमारे पृथ्वी तक ही सीमित नहीं है, बल्कि हम पृथ्वी के आसपास ग्रहों और सोलर सिस्टम, इसके अलावा अपने यूनिवर्स के बारे में भी लगातार जान रहे हैं। और हमारी रिसर्च के मुताबिक अभी तक हमारे यूनिवर्स में भी हम इंसानों से ज़्यादा कोई एलियन जीव मौजूद नहीं है, और अगर है भी तो हमारी नज़रों से अभी तक ओझल है। पर इंसानों की इतनी इंटेलिजेंसी को देखते हुए एक प्रश्न हमेशा उठता है, कैसे पृथ्वी पर हम इंसानों का जन्म हुआ और आखिर वो पहला इंसान कैसे जन्मा था जिसने पृथ्वी के सबसे तेज बुद्धि वाले जीव की नींव रखी। तो दोस्तों, आज हम जानने वाले हैं कि पृथ्वी पर इंसान का जन्म कैसे हुआ। आप सब जानते ही होंगे कि हम इंसान इस धरती पर हमेशा से मौजूद नहीं थे, क्योंकि अगर ऐसा होता तो शुरुआत में डायनासोर जब जीवित हुआ करते थे तब हम उनके साथ कैसे रह पाते, क्योंकि डायनासोर के होते हुए हम इंसानों का अच्छे तरह से डेवलप हो जाना बहुत ही मुश्किल था। अगर डायनासोर के समय हम मानव की एक जनजाति भी डेवलप होती तो शायद वो भी डायनासोर की तरह पृथ्वी पर से गायब हो चुकी होती। और ये इस बात का प्रमाण है कि हम डायनासोर के मृत्यु के बाद ही धरती पर आए होंगे। लेकिन क्या पहले कभी आपने सोचा कि धरती पर पहला इंसान कैसे आया होगा और कहाँ से आया होगा? उसे समझने के सबसे पहले हमें ये जानना जरूरी है कि धरती पर जितने भी जीव मौजूद हैं वो सब पहले के जीवों से कन्वर्ट होकर ही आए हैं, जो कि एक समय पर धरती पर मौजूद हुआ करते थे। इस प्रक्रिया को इवोल्यूशन कहा जाता है। वैज्ञानिकों ने रिसर्च में पाया कि हमारी पृथ्वी पर जीवन की शुरुआत समुंदर से हुई थी। पृथ्वी पर जीवन की शुरुआत आज से करीब तीन पॉइंट पाँच बिलियन साल पहले माइक्रो ऑर्गेनिज्म की फॉर्म में हुई थी। यानी यह इतना छोटा सा है कि इसे हम अपनी नंगी आंखों से देख नहीं सकते, और ये पानी के अंदर काफ़ी गहराई में रहा करते थे। लेकिन बाद में जब धीरे धीरे इवोल्यूशन होता गया तब इन सूक्ष्म जीवों में काफ़ी सारे बदलाव होना शुरू हो गए।
ये एक कोशिकीय जीव से बहुकोशिकीय जीव में बदल गए। इसके बाद इनके संरचनाएं भी अलग-अलग बनने लगे और समय के साथ ये कई तरह के बहुकोशिकीय जीव के रूप में वृद्धि होने लगे। इनमें से कुछ जीव पानी में ही रुक गए और कुछ धीरे-धीरे पानी से बाहर जमीन पर भी रहना शुरू कर दिए। इसके अलावा कई हजारों लाखों साल तक इवोल्यूशन कुछ इस प्रकार हुआ कि बड़े जीव भी धरती पर अस्तित्व में आ गए, जैसे कि डायनासोर। और ऐसा भी कहा जाता है कि इन डायनासोर की प्रजातियों के खत्म होने के बाद मानव सभ्यता की शुरुआत हुई। चलिए दोस्तों, हम इसे और भी गहराई से समझने की कोशिश करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि छियासठ मिलियन साल पहले एक बड़ा एस्टेरॉयड धरती से टकराया था। उस समय पृथ्वी पर इस एस्टेरॉयड की टक्कर काफी ज्यादा खतरनाक थी, जिसके चलते पृथ्वी का वातावरण लगभग पूरी तरह से खत्म हो चुका था। पृथ्वी का इकोसिस्टम पूरी तरह से बिगड़ गया था। पृथ्वी के समुद्र में बड़ी-बड़ी समुद्री लहरें उत्पन्न हुई थी, जिसने पूरी पृथ्वी को भिगो दिया था। पृथ्वी पर बड़े-बड़े भूकंप आए थे और इसके अलावा वैज्ञानिक ये भी बताते हैं कि उस समय उल्कापिंड गिरने के कारण पृथ्वी पर जो ज्वालामुखी सक्रिय था वो फटने लग गए थे और इन सभी घटनाओं के एक साथ होने के चलते पृथ्वी पर एक बहुत बड़ा प्रलय सा आ गया था, जिसके कारण इन डायनासोर जैसी प्रजाति का अंत हो गया था और साथ ही जमीन पर रहने वाले कई छोटे जीव भी मारे गए थे। ऐसा भी माना जाता है कि लगभग पचहत्तर परसेंट फ्लोरा और फाउना भी इनमें मारे गए थे। इसका प्रभाव ये हुआ कि धरती पर कई और प्रजातियों के रहने के लिए स्थान खाली पड़ गया था और साथ ही धरती की टेक्टोनिक प्लेट्स भी अपनी जगह से हटने लगी थी। इसीलिए अब धरती को नई प्रजाति की आवश्यकता थी, जिसके कारण मैमल्स अस्तित्व में आना शुरू हो गए और इनके दस मिलियन साल बाद इन्हीं तीन से पाँच हजार प्रजातियां धरती पर अस्तित्व में आ गई, जिसमें से एक थी प्राइमेट्स। ये बंदर के जैसे दिखने वाले प्रजाति थी। और भी इन प्राइमेट्स में भी कई सारे बदलाव आए। इनमें जो पहला बदलाव था वो ये था कि ये दो अलग-अलग ग्रुप्स में बट गए। इनमें से पहले ग्रुप को एस्टेप्सियम कहते हैं, जिन्हें वेस्टर्न प्राइमेट्स भी कहा जाता है, क्योंकि इनमें सूंघने की शक्ति थी। दूसरे थे हैप्लोरिस, जिसे ड्राइनो प्राइमेट्स भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें देखने की शक्ति ज़्यादा थी। यानी ये इंसानों के वो दो गुणों को दर्शाने लगे थे, सूंघना और देखना। इसके बाद लगभग बीस मिलियन साल पहले इवोल्यूशन के कारण पहले एप्स अस्तित्व में आए, जिन्हें प्रोकोकाउंसल कहा जाता है। ये बंदरों जैसे दिखते थे, लेकिन इनमें ही इंसानों जैसे लक्षणों की शुरुआत हो चुकी थी।
कहा जाता है कि आज के इंसान की तुलना में काफ़ी बड़े साइज के हुआ करते थे ये, और इनका वजन भी सौ पाउंड से ज़्यादा ही होता था और इनमें कोई पूंछ नहीं हुआ करती थी। फिर जब ये भी समय के साथ इवॉल्व होने लगे तो गोरिल्ला जैसा जीव भी अस्तित्व में आने लगे और इसके लगभग सात मिलियन साल बाद गोरिल्ला के नस्ल में भी कुछ चिंपैंजी में तब्दील हो गए और चिंपैंजी को ही माना जाता है कि ये हमारे पूर्वजों के नज़दीकी रिश्तेदार जैसे लक्षण दिखाने लगे थे। इसके बाद बंदरों में आर्डिपिथिकस नाम के जीव भी अस्तित्व में आए और इनका ब्रेन साइज एप्स जितना बड़ा था। साथ ही ये पेड़ों पर रहने वाले जीव थे और यही मानव इतिहास के वो पहले जीव थे जिन्होंने दो टांगों पर चलना सीख लिया था। इस इवोल्यूशन के लगभग चार मिलियन साल बाद एस्ट्रोलोपिथिकस, जो आर्डिपिथिकस से ही इवॉल्व हुए थे, वो लगभग इंसानों जैसे ही दिखने लगे थे। हालांकि इनमें अभी भी ऐप जैसे दिखने वाले कुछ लक्षण मौजूद थे और ये वो पहले जीव थे जिनके पैर आगे की ओर थे, जिसके कि इसको दो टांगों पर चलना और आसान हो गया था। और साथ ही इसके बाद ये अपने दोनों हाथों का प्रयोग पत्थर के हथियार जुगाड़ बनाने में करने लगे। धीरे धीरे समय के साथ ये भी दो हिस्सों में इवॉल्व हो गए। पहले वो थे जिनके जबड़े काफ़ी बड़े हुआ करते थे और दूसरे वो थे जिनके ब्रेन साइज काफ़ी बड़े हुआ करते थे। लेकिन इनमें से जिनके पास बड़े साइज के ब्रेन थे, केवल वही जीव ही आगे इवॉल्व हो सके और उन्होंने ही एक नई जीनस की शुरुआत की जिसका नाम था होमो। यदि आसान भाषा में समझे तो जीनस का अर्थ होता है किसी भी प्रजातियों का एक ऐसा ग्रुप जो आपस में किसी माध्यम से कनेक्टेड रहते हो, और होमो एक लैटिन शब्द है जिसका अर्थ है मानव। कहा जाता है कि असली मानव जाति की शुरुआत होमो जीनस से ही हुई थी। इस होमो जीनस के पहले सदस्य थे होमो हैबिलस, जिन्हें हैंडीमैन के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यह पत्थरों से बने हुए औजारों का इस्तेमाल करते थे। इनके लगभग एक पॉइंट नौ मिलियन साल बाद होमो इरेक्टस अस्तित्व में आए। इन्हीं की टांगें लंबी होती थी और बाजू थोड़ी छोटी, जो कि आज के मानव जैसी थी। अब यह पेड़ों से हटकर पूरी दुनिया में जमीन पर रहना शुरू कर दिए थे। इनका ब्रेन साइज भी काफी बड़ा था, लेकिन बाद में ये अफ्रीका के बाहर माइग्रेट करने चले गए। इन्हीं के माइग्रेट होने के कारण ही मानव धरती पर अलग अलग जगह पर रहने लगे। इसीलिए यह कह पाना मुश्किल है कि इनमें से कौन से ग्रुप से आगे इंसान का इवोल्यूशन हुआ था, क्योंकि यह कई जगहों पर अब फैले हुए थे। इसके लगभग तीन लाख साल बाद होमोसेपियंस अस्तित्व में आए।
इनका दिमाग पहले से ज़्यादा विकसित था और साथ ही ये ज़्यादा क्रिएटिविटी और आविष्कारी भी थे। यही कारण था कि इनके साथ के ही मौजूद नियंडरथल कम दिमाग होने के कारण ही अस्तित्व से हट गए और होमोसेपियंस ने उनका स्थान ले लिया। उस समय होमोसेपियंस पृथ्वी पर मौजूद जीवों में सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट जीव थे, जो अपने शिकार को पत्थर से बने हथियार और रणनीति बनाकर किया करते थे। इसके अलावा होमोसेपियंस के क्रिएटिविटी के चलते होमोसेपियंस अपने आसपास के माहौल को दूसरे जानवरों से ज़्यादा समझ और महसूस कर सकते थे और अपने आप को दूसरे जानवरों से बचा भी सकते थे। होमोसेपियंस के इसी क्रिएटिविटी के कारण इस प्रजाति ने समय के साथ अपनी सभ्यताओं को मजबूत करने और अपने टेक्नोलॉजी को आसपास के माहौल को समझने की शक्ति को काफ़ी ज़्यादा मजबूत किया। होमोसेपियंस ने समय के साथ जानवरों के शिकार के साथ साथ शाकाहारी चीज़ें भी खाना शुरू कर दिया और समय के साथ खेती जैसी चीज़ों को समझने और खेती ही होमोसेपियंस द्वारा की गई एक महत्वपूर्ण कदम बताई जाती है, जिसने आज के इस मॉडर्न इंसानों की नींव रखी। इसके बाद होमोसेपियंस ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और आजकल विज्ञान के विकास और हमारी उन्नति के कारण हमारे ब्रेन का भी विकास हर दिन हो रहा है। हम इतने समर्थ हो चुके हैं कि हम अपना जीवन अच्छे से जी सकते हैं और टेक्नोलॉजी भी एडवांस हो चुकी है। हम हर दिन कुछ ना कुछ नया डिवाइस बनाते रहते हैं। तो आप जान ही चुके होंगे कि किस प्रकार धरती पर पहला इंसान आया होगा और कहां से आया होगा। आज के समय में भी हमें कई सारे प्रमाण मिलते हैं कि इस तरह human evolution हुआ था। इस प्रमाणों में सबसे ज्यादा सहायक है प्राचीन फॉसिल्स यानी जीवाश्म। हमें हमारे पूर्वजों के कई सारे जीवाश्म मिले हैं, जिसमें हम ये बता सकते हैं कि वो कितने बड़े हुआ करते थे और उनमें और हम में क्या फर्क था, और ये भी अनुमान लगाया जा सकता है कि वो कैसे दिखते थे। साथ ही कुछ आर्कियोलॉजिस्ट साइट के खुदाई के दौरान हमें ये भी पता चला कि किस प्रकार हमारे पूर्वज पत्थरों के बने औजारों का इस्तेमाल करते थे। खुदाई के दौरान न केवल हमें इसका पता चला कि किस प्रकार वे अपना जीवन जीते थे, बल्कि हमें ये भी जानने को मिला कि उनकी क्या मान्यताएं थी। उदाहरण के लिए, जैसे किसी के मर जाने पर ये उसको दफना देते थे, जो यह दर्शाता है कि हमारे पूर्वजों में भी बिलीफ पैटर्न, विश्वास अविश्वास नाम की चीज हुआ करती थी, जो कि आज के समय में भी इवॉल्व हुई है।
तो दोस्तों, कहने का अर्थ ये है कि हम इंसानों का जन्म किसी एक इंसान से नहीं हुआ था, बल्कि आज के हम जो इंसान हैं, जिस फिजिकल स्ट्रक्चर और जिस दिमाग के साथ मौजूद हैं, वो पृथ्वी पर लाखों करोड़ों साल के इवोल्यूशन के कारण बना है, जैसा आज के हम उसे देख रहे हैं। और ये इवोल्यूशन समय के साथ आगे भी होता ही रहेगा। कुल मिलाकर कहने का अर्थ ये है कि इवोल्यूशन कभी नहीं रुकता और ये लगातार जारी रहता है। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई होगी तो इस चैनल से कृपया जुड़ जाइए, सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करें और कमेंट में अपनी राय जरूर दें।